नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे संस्कृत भाषा के शब्द, प्राकृत भाषा के शब्द, प्राकृत या पाली भाषा और तद्भव हिंदी के शब्द। दोस्तों, संस्कृत के शब्द एकदम यूँ अचानक ही हमारी हिंदी में नहीं आए हैं। पहले ये शब्द प्राकृत व पाली भाषा में जाकर टकराए, फिर उसके बाद इनका रूप बदलकर हिंदी में लाया गया है। तो ये हो गए तत्सम शब्द, ये हो गए प्राकृत व पाली भाषा के शब्द, और ये हो गए हैं हिंदी में शब्द। ये एकदम ही यूँ नहीं बदले, इनको कई वर्ष लग गए हैं तब जाके ये हमें हिंदी में इस प्रकार के प्राप्त हुए हैं। तो संस्कृत के जो मूल शब्द होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं दोस्तों हम? तद्भव शब्द। ये सबसे पहले प्राकृत व पाली भाषा में आकर टकराए, फिर इसके बाद गाँव के लोगों से टकराए और गाँव के लोगों ने इनका रूप इस प्रकार परिवर्तित कर दिया, इनको हम बोलते हैं तद्भव शब्द। तो हम सबसे पहले देखते हैं संस्कृत के शब्द। अग्नि, क्या शब्द है? अग्नि। जब ये प्राकृत भाषा में आया तो इसका नाम हो गया अग्गी। क्या हो गया? अग्गी। जब ये हिंदी में आया तद्भव बनकर तो इसका नाम हुआ आग। अब है मया। मया संस्कृत का शब्द है। जब ये प्राकृत भाषा में आया तो क्या हो गया? मईम। क्या हो गया? मईम। जब ये हिंदी में तद्भव बना तो क्या हो गया? मैं। क्या हो गया? मैं। संस्कृत का एक शब्द है वत्स। क्या है? वत्स। जब ये प्राकृत भाषा में आया तो इसका उच्चारण हुआ वच्छ, और जब ये तद्भव में आया तो क्या हुआ? बच्चा, बाछा, है ना, या तो बच्चा या फिर बाछा। इसी प्रकार है चतुर्दश। चतुर्दश संस्कृत का शब्द है। जब ये प्राकृत भाषा में आया तो इसका उच्चारण हुआ चौदस या फिर चौदह। जब ये हिंदी में आया तद्भव बन के तो क्या हो गया? चौदह। इसी प्रकार है पुष्प। जब ये प्राकृत भाषा में आया तो हो गया पुष्प, और जब ये हिंदी में आया तो क्या उच्चारण हुआ इसका? फूल। इसी प्रकार है चतुर्थ। चतुर्थ जब प्राकृत भाषा में आया, संस्कृत का शब्द जब प्राकृत भाषा में आया तो क्या हुआ? चौठ। और एक और शब्द बना चढ़थ। लेकिन जब ये तद्भव बनकर हिंदी में आया तो क्या हो गया? चौथा। प्रिय शब्द प्राकृत भाषा में भी प्रिय बोला गया, लेकिन जब ये हिंदी में आया तो क्या हो गया? पिए या फिर पिया, स्वामी मतलब। कृतः। कृतः शब्द जब इधर आया तो क्या हो गया? ये कौ, कौ हो गया। प्राकृत भाषा और पाली भाषा में क्या बोला गया इसे? कौ। लेकिन जब तद्भव में आया तो क्या हो गया? किया।
मध्य मध्य जब प्राकृत भाषा में आया तो क्या हो गया? मध्य। और जब तद्भव में आया तो क्या हुआ? मैं। मयूर मयूर शब्द संस्कृत का शब्द है, तत्सम है। और जब ये प्राकृत भाषा में आया तो क्या हो गया? मऊर मऊर हो गया ये। और तद्भव में जब आया तो क्या हो गया? मोर। वचन वचन शब्द जब प्राकृत भाषा में आया तो क्या हो गया? वर्ण वर्ण। और जब तद्भव में आया तो क्या हो गया? बैन। बैन मतलब भी वचन ही होता है दोस्तों। नव नव जब प्राकृत भाषा में आया तो क्या हो गया? नय। और जब तद्भव में आया तो क्या हो गया? नव। चतवारी चतवारी जब प्राकृत भाषा में आया तो क्या हो गया? चत्तारी चत्तारी। और जब तद्भव में आया तो क्या हो गया? चार। अर्ध तृतीय अर्ध तृतीय जब प्राकृत भाषा में आया तो क्या हो गया ये? अड़त्तई अड़त्तई। और जब ये तद्भव में आया तो क्या हो गया? अढ़ाई या फिर ढाई, अढ़ाई या फिर ढाई। धन्यवाद दोस्तों।